डॉक्टर बाबासाहिप आमबेडकर ओपन उनिवर्सिटी नमस्ते विद्यार्थी मित्रो डोक्टर बाबासाइब आमबेडकर ओपन युनिवर्सिटी ना ज्यतिर्माई परिशर ना चेतन्य स्टुडियो माथी हुँ डोक्टर ज्यागरूती चेमहता गुजराती विशाई ना मद अधनिश अध्यापक आप सवने आवकारू तो विद्यार्थी मित्रो आजे हुतमने विनियन विद्याशाखाना प्रथम वर्षना मुख्य विशै गुजराती ना पेपर एक गुजराती गध्यना एकम आठ श्री पन्नालाल पटेल रजीत मडेला जीव नवलकथाना अंश प्रथम संगात प्रक्रण नो अभ्यास कर पतापुर्वे लेखक श्री पन्नालाल पटेल नो परीची जुईये तो पन्नालाल पटेल नो जन्म साबरकाठानी सरहदे आवेला मांदली नामना एक नानकडा गाम मां खेडुत पिता नानशा पटेल ना घेर इस्विशन 1912 मां थयो होतो मांदली राजस्थान ना डुंगरपूर जिल्ला मां आवेलू गाम छे पन्नालालनू बाल पटेल पटेल प्रक्रुतिनी गोध मां उचर्यू छे पिता नानशा नु घर एक नानकडा गाम मां विद्यानु घर तरीके ओडखातू कार्ण के पिता अभण लोको सामक्ष ओखारणनी कथा गाईने समढ़ावता अलप शिक्षित पन हिसाब किताब मां होश्यार तेथी गाम मां सव तेमना तरफ मान्ती जोता बालक पन्नालाल माता हीरबानू अरणक वहाल पामेला गाम मां गबा गोर नी निशाल चालती नहीं पन जैशंकरा नंद नामे एक साधू साथे पन्नालाल मेगरज बनवा गया एक वकत मेगरज मां इडर ना महराजा हिम्मत सीनो मुकाम हदो तक मनता जैशंकरा नंद ना प्रसाहन थी पन्नालाले एक सुन्दर गीद मधूर स्वर्मा गायू ते थी महराजाय खुश थाईने पन्नालालने इडर बोडिंग मा वदू अभ्यास नी व्यवस्था करियाबी त्या सहाय दी तरीके उमाशंकर जोशी नो परीचेई थोयो इडर मां अंग्रेजी चार चोपडी एटले अत्यार ना धोरण आठ सुधी नो अभ्यास केहवाई चे तेमने कर्यो पची आर्थिक मुश्केलियोने कार्णे शाला छोडी देवी बड़ी परन्तु तेमनामा उंडी समझ मनुष्रने पारखवानी शक्ती आत्मविश्वास गजबना हादा चे तेमना जीवननी महा मूडी बनी रह्याचे नोकरी धन्धा माटे आजीवी का रडवा माटे पन्नालाले जे पुरुशार्थ खेडियो छे तेनी पन विलक्षन कथा छे मिल मा नोकरी कापड़नी डुकाने वेयर हाउस ना मैनेजर मिल जीन स्टोर मा महता जी विजडी कंपनी मा मिटर रीडर दुदेश्वर्व वाटर वर्क मा ओयलमेन दड़वानी घंटिये वगेरे एम जात जात नी नोकरियो करता करता भात भात ना लोको नो परीचै अने विविद अनुभवो थाया आ दिवसो तेमना जीवनना वासंती दिवसो हता मेडा, पावा, गीतो, हर्याडा, खेतरो, हर्ड, उडा, बढ़दना गमकता गुगरा साथे नुँ मोकलाश भर्यू जीवन जाने स्वप्न बनीने रही जाई एम आर्थिक विटंबना परडो लेती हती एवामा, 1936 मा तेमना मित्र उमाशंकरे लखो पन्नालाल एम कहीने लखवानी प्रेरणा अने प्रोस्साहन आप्या अने एरीदे पन्नालाल मा पड़ेली आत्मश्रद्धाने संकोरी आपी सर्जन शक्तिने प्रोस्साहन आप्यू आम लेखननने पन्नालाले आजीविकानू साधन बनाव्यू तेमने सुखदुखना साथी, पानेतरना रंगो, वात्रकने काठे, चीतरेली दिवालो, वटिनो कटको, रोम मटीरियल, वगेरे जीवा एकतरी स्वार्ता संक्रहो आप्या छे तो वडामना मलेला जीव, मानवीनी भवाई, भांग्याना भेरू, कम्मर वलोणू, भाग एक बे, पाचले बारने, नाचुटके, मन खावतार, वगेरे जेवी 56 नवल कथाओ, गुजराती साहीत्याने भेट आपी छे तो जमाई राजा, वैतरणीने काठे, डुलिया सागसी समना, वगेरे जेवा नाटको, एमना तरफती मड़या छे अलब जलब द्वारा संस्मरणो, जिन्दगी संजीवनीना सात भाग द्वारा आत्मक था, बाल साहीत्य तेमच प्रकिर्ण, केटलीक रजनावों मली, कुल 115 जिटला पुस्तको प्रगट कर्या छे तेमनी वाडताओ माथी, जारपाच प्रतीनिदी संजयोपन प्रगट थाया छे तेमने जीवनना छेल्ला श्वास सुधी लख्यू छे क्षईना दर्दमा सारवारनी आडसर थाता, तेमने सामबलवानू संपुर्ण बंद थाय गयू हतु अने बेहराश आवी गय हती, तो बन तेमने जीवन श्रद्धा गुमावी न हती अन्तर नी कोई अजब मस्ती थी जीवन जीवता रहया अने सर्जन द्वारा सरस्वतीनी साधना करता रहया विधी सरनू शिक्षण साव अल्प छता, जीवननी पाठशाडाना बवडा अनुभव थी समरुद पन्नालालेनू समवेदन तंत्र पन्नालालेना हाथे एक एक थी उँची कोटीनी रजनाओ प्रगट करावीने रहयू 1950 मा रंजीत्राम सुरण चंद्रक द्वारा, अवार नवार राज्य सरकार द्वारा, साहित्य अकादमी द्वारा अने 1915 श्रीमा भारतिय ग्ण्यानपीठ द्वारा तेमनी सर्जक्ता पुरसकार पामती रहीचे एक व्यक्ती तरीके पन्नालालना स्वभावनी सरडता हम्मेशा सामी व्यक्तीने तेना तरफ खेजी राखेचे जीवनने एना रम्य औने रुद्र बन्ने रूप मा जोयू औने मान्यों चे सर्जन मा पन रम्यता औने रुद्रता आलेखी परम विश्वाईना अंश स्वरूपे तेथी एमनु सर्जन इतर्जन अने साहित्य रसीको सर्वने एक सर्की रिते स्पर्षतु रह्यू छे 1909 सीमा सत्योतेर वर्ष्णी वाए तेमनु अवसान थायू सर्जक परिचे जुयाबाद विद्यार्थी मित्रो आपने चे गद्यांश नो अभ्यास करवाना छीए ए गद्यांश नवलकथा माती लेवायो छे तो अहिया आपने थोडो नवलकथा स्वरूपनो बरिचे जुईए तो विद्यार्थी मित्रो नवलकथानु स्वारूप शूँ छे ते जुईए तो नवलकथा ए अर्वाजीन गुजराती साहित्यनों सवथी लोगप्रिय साहित्य प्रकार छे संस्कुरुत साहित्यमा तथा मध्यकालीन गुजराती साहित्यमा वार्ताओ रजाती आवी छे परन्तु आजनी नवलकथानु स्वरूप संपुर्ण बने अरवाजीन छे जे स्वरूपे गुजराती साहित्यमा नवलकथा विक्सी छे ए पस्ट्रीम माथी उत्री आवेलो साहित्य प्रकार छे नवलकथानी स्वरूप चर्चा करता यश्वंत शुकल कहे छे के जीवन व्यभार तो जेवो हाई तेवुज चित्रीत करवानू एमा उद्रिष्ट छे तथा पी एमाना पात्रो प्रसंगो औने रसबिंदु कलपीत औने नवीन होवा थीज एने नोवेल अथ्वा नवलकथा नाम आफ्वामा आव्यूश उग्णिस्मी सदीना मध्यभाग मा पस्चिमना साहित्यनी प्रभावक असर गुजराती साहित्य उपर थाई अने पद्य उपरांत गद्यमा पन साहित्य सर्जन थवा लाग्यू फड़ स्वारूप गद्यमा अनेक नवा प्रकारों खेडाया जिमाननी बंद, नाटक, जीवन चरीत्र, आत्मकथा, प्रवास्वरणन, टुकी वारतानी जेम नवलकथामा पन पस्चिमना साहित्यमा थी अपना वायलो साहित्य प्रकार बन्योश आधुनीक युगमा नवलकथाई करवट बदलीचे, सुधारक युगमा संसा सुधारानु लक्ष ताकीने बेठेली गुजराती, नवलकथा पंडित युगमा मुल्य बोज तरफ वडेली, तो गांधी युगमा मुन्षिये कलात्मक्ता तरफ एनु सुकान वालेलू पंडालाले मानवनी अने ते साथे समस्टीनी वास्तविक छबी कलात्मक्रीते आलेखवानो प्रयास कर्यों, नवा युगमा स्वरूप अने सामगरी, भाषा अने अभिव्यक्ती इत्यादी द्रश्टिये नवलकथा नवा रूप रंग धारन करे छे, ए वात फरी कोईक बखते, कोई एक सोकांथी फलश्रूती मां सहे जे 25 नवलकथा ओतो चीरंजीव मुद्रा धारन करे छे, ए आशास्पदवाद छे, खरे-खर नवलकथा लोकप्रिया बनी छे, तेज समये आदूनीकोना अगरणी सुरेश जोशी नुँ एक विधान नोंधिये, तो नवलक ए, लोकप्रिय साहित्य चे, साहित्य प्रकार चे, आथी लोकरंजननी सीमाने उलेंगवानू गणाने माटे अगरू थाई पडे चे, मांगने पहुची वडवा जथाबन नवलकथाओ लखाती जाई चे, पन साहित्य रूपे पस्टिम मां ए शक्यताओ प्रगट करी चे, ते जोदा, आपने खूब पाशड रही गया चीए, एमज कहवानू प्राप्त थाई चे, तो विद्यार्सी मित्रों हवे, आपने मलेला जीव नवलकथा नो टुको परीजेई जुईए, तो मलेला जीव, 1901 मां पन्नालाले मलेला जीव नवलकथा आपी, मे घानी प्रस्त आपने एम जरूर कहिए, के मलेला जीव मात्र कथारस आपती चौपडी न थी, ए सर्जन थी ये विशेश, लेखी नी माथी अवश्पने अवतरण स्वाभाविक सर्जन थे, आमा सर्जन नो वेग, अने कल्पनानो आवेग भरेला चे, तेथी जनपदनी ए कथा प्रत्यक वाचकनी पोतानी स्नेह स्रूष्टी बनी रहेचे, गामडानी बे भिन्न ग्न्याती ना यूवान प्रेमियो कांजी औने जीवी आ कथाना मुख्य पात्रों छे, जन्मास्टमी प्रसंगे कावडियाना डुंगरनी नेल मा भरायेला आ मेला मा आकस्मिक रीते भेगात है ग अम्मर वलोणू फर्तु थाई जैज, मन थी मलेला एबेजिव विकुटा केवी रिते पड़ेचे, अने केवा संजोगों मा पाचा पण मलेचे, तेनी रदै द्रावक कतनी, अने ते निमीते स्थूल सुक्ष्म प्रेमनी साथे साथे मानवीना रहेला सत्वनी कपरी कसोट करती वस्मी परिस्थियत्योंनु वेधक चित्र अहीं सबल रिते अलेखन पाम्यूज शे, जीवी तरफना प्रेमने कारणेज, कानजी जीवीने पोताना गामना गाईजा साथे परणावेशे, पन बेव वाते सूख, विचारता कानजी, अने जीवीना जीवतर, आ कारणे जेर जेवा विशेश थाई जयेचे, वहमी धनी तरफनी शाररीक तेमज मानसिक त्रास सहन न थता, जीवी रोटिलामा जेर मेडवी आत्महत्या करवानों प्राहित्न करेचे, परंतु विदी वशात अजणता एरोटलो दूडो खाई जयेचे, अने जीवी विधवा बने शोक मगन जीवी मानसिक समतुला गुमावी बेसे चे, कान जी पन आदिवसो मानोकरी नी शोध मा अने समाजना मेहना थी बचवा शहर चाल्यो गयेलो होई चे, अन्ते एक दिवस कान जी ने खबर पड़ता, ते शहर मा थी आवी बुंडा हाले जीवती पागल जीवी ने पोतानी साथे लई जये छे, अहीं मृत्यू थिये अदिकी मानव जीवननी करुण तानो प्रत्यक्ष अनुभव वाजकोने थाईचे, वाड़ताना अन्ते एक पात्र भगत ना हैया माथी भारे श्वास साथे सरी पड़तो उदगार लेखके मुक्यो चे, वाहरे मानुई तारु हैयू एक पालोही ना कोगडा ने बीजीपा प्रीत ना घुटडा, असहज उदगार एक कथा निमित्ते पन्नालाले करेलू मानव जातीनु यथार्थ जीवन दर्शन बनी रहे छे, मलेला जीव पन्नालाल पटेलनी यशोदाई नवल कथा छे, जीवी अने कान जी आ नवल कथाना मुख्य पात्र छे, कावडिया डुंगरनी नालमा जन्मा श्टमीना मेले चकडोडमा बन्ने मली जाय छे, प्रथम प्रक्रणनु शिष्षक प्रथम संगात छे, गुजराती नवल कथानी परंपरामा नायक नायका शेहरी अने उच्चे वर्ग वर्णना ह एवी अगाव आवेली कथाओ मा थी मलेला जीव जूदी पड़ेश्षे, नोखी पड़ेश्षे, गुजराती गुजराती साहित्य परिशदना प्रमुक पदे थी एम कहुँ हट्टू कि कोशियो पन समझी शके एवी भाषामा साहित्य रचावू जुईए, गुजराती टुकी वार्तामा गामडू धुमकेतुनी वार्ताओ द्वारा अव्यू, गांधी युगमा समाजना छेवाडाना मानसो, ग्राम समाज तलपदी भाषानो साहित्यमा विनियोग आदी वलन साहित्य रचनावूमा प्रगट थवाल लाग्या हता, बद्र वर्गनू साहित्य के भव्याती भव्य कल्पना शिलज साहित्य न थी, पन ग्राम समाजनी वास्तविक, क्रोशी औने आधारीद जीवन शेली ग्रामीन तहवारो ग्ण्याती जातीनी लाक्षनिक ताओ, गांबडाना प्रजा जीवननी तासीर, प्रगटावतु साहित्य गांधी युगना ग के काड मा, मेडामा, लोक जीवननो धबकार जिलती, छबी, आ नवल कथामा सुपेरे अंकीत थाईचे, कानजी पटेल ग्ण्यातीनो युवान चे, जीवी ग्ण्यातीय वानंद चे, बन्ने मालेला जीवननो स्ने, संगर अने व्याथानू आलेखन नवल कथाने यश अपा पात्रानू सारी भाषा, विशेव्यस्तुनी यथा योग्य मावजद आ नवल कथामा धईचे, प्रथम संगात, मलेला जीवन नवल कथानू पहलू प्रक्रण चे, जे आपना अभ्यास नो एकम चे, जेनो विगते अभ्यास करीशू, तो कावडिया डुंगर नी नाड मा जन्मा श्टमीनो मेडो भारायो छे, मेडामा महालता युवानो नी वाद थी नवल कथानो प्रारंभ थाय छे, अपनी संस्कृतीमा मेडानू आगवू महत्व छे, मेडामा चकडोलनू पन एटलू ज महत्व, चकडोल अहीं कानजी जीवीनू मिलन स्थान बने छे, जीव वाद चीतनी तक मले छे, जोडे बेसीने चकडोल महालवानी आ मुल्यवान तक कानजी जीवीनो प्रथम संगात बने छे, चकडोलनू चक्रपूरू थाया पची धरती पर पग मुखती वकते, स्वर्ग माथी नीचे उतर्या होई, एवु अनुभवतो कानजी पोताना गा उगडिया तरफ पोताना साथियो साथे जतो होई छे, त्यारे जीवी रस्तामा तेने माली जाये छे, जीवी कानजी तथा तेना मित्र हीराने पोताना घेर लैजेवा माटे आगरह करे छे, गरे लैजेवामा सफड थाये, प्रथम वकत मलेला बेजीव एटले कानजी जीवी ने परस्पर आकर्शन थाये छे, तेवा समवादो आप्रक्रण माँ छे, कानजी ने वडावती वकते जीवी कहे छे, पोते न बुली जाओ, एटलू याद राग जियो ने, बाकी अमे तो हवे बुली रह्या, आप्रक्रण मा जीवी औने मनी बनने सखियो छे, चे मेलामा साथे गई छे, उघडिया गामनों कानजी, तेनों मित्र, हीरो तथा काली पगेरे साथे गईो छे, कानजी ने एक मोटा भाई, तथा भावी अने भत्रीजी रतन पण छे, कानजीना लगन हजी थया नथी, गाममा एवी छाप छे के कानजीना लगन न थाई, तेव तेना भावी इच्छे छे प्रथम प्रक्रण ना अंते जीवी गाम माथे विदाय लेता कांजी ने जुए रहे छे प्रक्रण ना अंते वाचक कांजी जीवी बाबते कुतुहल पूर्वक प्रवुरुत थाई छे कांजी, हीरो, काली, जीवी, मनी जेवा पात्रोंनो सिधो परीचै समवादे द्वारा आ प्रथम प्रक्रण माच थाई छे कांजी ना भाई, भावी और भत्रीजी रतन्नों प्रत्यक्ष उल्लेक्ट थायो छे कांजी अनी जीवी बन्ने मलेला जीव तरीके भावक समक्ष रजु थाया छे केवडिया डुंगर नी नाडमा जन्मास्टमी नो मेडो भरायो हतो एवा वाक्य थी मलेला जीव नवलकथानो प्रारम बथाय छे डुंगर नू नाम केवडियो डुंगर छे जन्मा श्टमी नो मेडो भरायानो प्रसंग छे, आपनी ग्राम्मे संस्कृती मा मेडानो विशेश महत्व छे जन्मा श्टमी नो तेहवार उत्सव अने आस्ता पुर्वक उजवाई छे रातरीना बारवाग्य क्रिष्ण जन्मनी उजहवणी नी आपने त्या भव्य परमपरा छे आठमनो मेडो गुजराती प्रजा जीवनना उल्लास मा सहजरीते वणाई गयो छे उमदा सहित्य क्रुती द्वारा आपने देश, काल, स्थर्ण अने प्रजा जीवनना प्रवाहो विषे जानी शकिये छी वाचक मात्र विगतो नथी मेळवतो पन सहित्य क्रुती द्वारा ते रजनामा रहेल अनुभव विश्वने कलात्म कृत्ते पामेचे मेडे चडेली गेली युवानीनु लेखके तादर्श वर्णन करूँछे डुंगरनी नाडमा युवान यूतियोना टोडाओ उभराईचे बार महिने एक वार इतलेगे दर जन्मास्टमिये भराता मेडाना कारणे योवनना कोला हलमा नाडनु बार बार मासनु मोन तुट्टु वार तेहवार अने मेडावु आपनी गम्य संस्कृतीना लैमा भडी गयला छे नदीक इन्यारे अथ्वातो पोवराणिक मंदिरना सानिध्यमा मेडो भराई आरजनामा डुंगर नी नाडमा आवेला महादेवना मंदिरनु वर्णांचे केवडिया डुंगर नी सामी बाजु बीजो डुंगर छे बनने डुंगर वच्चे मानवी योनों जूलतो पूल पूल अच बंधाई गयो छे ए द्वारा लेखक मेडे महालवा आवेला योवन नी वाद करेचे जेम जेम दिवस ढडतो जाय छे तेम तेम जगडोड मा छेल्ली मजा माणी लेवा माटे युवक योवतियो नी वदिती जती भीड मा मलेला जीव नवलकथाना नायक नायक नायका कानजी अने जीवी बनने छे मेडो मडवानू निमित बने छे चकडोडनू उपर नीचे थवु जीवन चक्रना प्रतिक तरीके उपसी आवे छे चकडोड मा महालवाना जीवी ना पैसा कानजी चुकवे छे तेतो समवाधिनू बहानू कहो के सर्जकनी प्रयुकती कहो मेडे मड़या पछी छुटा पड़ू ए पण नी यदी छे मेडाना दिवसे समी सांजी पोदपोताना गाम तरफ वडता लोकों मा बे जण एवा छे जीना जीव मड़ी गया छे एक दिवस माटे छुटा पड़वानू छे पण हैया मड़ी गया छे ए बे पेईकी नायक एवो कानजी केवो लागे छे तो एनू वरणन जुओ कानजी नी उम्मर 25 नी हशे पाँज हाथ नो तड़ो जुवान कही शकाए एवो एनू काठू पन हदू एनी पहले आखोमा जेटली हास्यानी छाट हती एटली लापरवाही पन देखायावती हती पगमा अडिशेर वजनना नाल जडेल फुदडियो वाडा जूडा हाथा कुटी सुधीनु दोतियू रंगीन खमीस उपर सफेद कोड अने माथे गुलाबना गोटा वाडो लाल साफो हता साफानी बाननी कोई अनेरी हती अने एमाई छो गुतो जाने एमज मुकी जयानतो हतो उपरांत पाछा लामबा तलाने गढामा वीटीने कोई ओर रंग जमाभ्यो हतो नवाज गोटा बांधेला पावानी जोड पन गढामा लटकती हती पावा उपरेली भात पावा प्रत्यनों शोक छत्तों करती हती आवा कानजीने चकडोड मा जीवीनी जोडे बेस्वानू मलेच छे चकडोड मा बन्डेना पैसा कानजी चुकवेच छे हेठा उत्रीने हुँ तमने पैसा आपी दश एवु बोलती जीवीना प्रस्तावना प्रत्योतर रुपे कानजी रुपियो आलताई चकडोड मा आम जोटा जोट एटलेके जोडे बेस्थनार न मले तो वड़ी पैसा मा शी विशात छे एवु विजारी ले छे पण बोलतो न थी अने एटलूज बोले छे के तमारा करता कैसा वधारे छे चकडोड माज जीवी कानजी ने पावो वगाडवानु सुझवे छे अने कानजी बे लीटी वगाडे छे फागणने वाईरे आव्या जोबनिया वैशाकनी वाईरे उड़ी जतारे कानजीना गीतनी अब्बे कडी पावाना सुर्मा वहती थाई अने हैयानी गती बदलाई गई चकडोड माँ एकज बेठक माँ जूडे बेठा हता त्यारे स्वर्गनों अनुभाव हतो अनि चकडोड पूरू थाया पछी स्वर्ग उठी गयानों रंज पन हतो जीवी कानजीने पैसा अफवानी चेश्टा करे छे पन कानजी पैसा लेतो नथी परस्वर्नी निगटता वधे छे तेवा संवादोथी वाजक कानजी जीवीना प्रथम संगातना माधूर्यने माने छे कानजीने प्रथम नजरेज गमी गयेली युवतीनू तादर शब्द चित्र लेखके आलेख्यू छे परन्तु खरूत पूछो तो जीवीनू रूप मोर टाक्या जेवूज हतु उम्मर विशनी आसपास हती नमुनेदार सागना सोटा जेवी एनी देहलता हती काटिला अंगोमा तंदूरस्तीनी सुर्खी तपु तपु करी रही आती लंब गोण मोने शोभा आपती अणियाणी आखोमा कोमार नी लज्जा तथा युवानी मस्ती वच्चे जाने द्वन्द चालता हता अने एमाई काजणना अंजन तो कोई जादूनाज काम करी रही आहता आ बदू जाने ओचु होई एम दरियाई छीटनो घागरो अने गवन पहरी आहता तानी ने बांदेली कापडनी कसोना मोती भर्या गोटा उष्ट भाग पर रमत करता लज्जकनी चालमा और उमेरो करता हता कानजी अनि जीवी विशेना सर्जकना वर्णनो परस्पर आकर्षन थायानी वातने सहज रिते प्रतिती योग्य बनावेच्छे कानजीना मोटा भाईनी दिकरीनु नाम रतन छे रतन माटे भाबी ये बंगडियो मंगावी छे ए याद आवता कानजी बंगडी खरिद्वा थम्बी जाये छे आ घटनानू उमेरन करी सर्जक कानजीनू तेना परिवार मा केवुस थान छे ते दर्षावे छे 25 वर्षना थयेला कानजी माटे भाई भाबी सहेज पन चिन्ता करता नथी तेना लगननू विजारता नथी एवी गामलोको मा चालती चर्जाना सजानो सर्चानो उल्लेख द्वारा लेखक कानजी जीवी अपरणीत होवाना कथानकने रमणिय रीते रजू करेच्छ मेडो पतावी पोतपोताना गाम पाछा फडता कानजी पोतानी जाल जडपी करी आगड थै गएली जीवी अने तेनी सहेली मनी सुधी पहुची जाये जड़े चालवामा गमतो संगात मले तो सफर नी मजामा वधारो थाई कानजी कहे छे एक वार करी जूह संगात पछी अध्वच्चे मेलिये तो के जो केम हीरा रस्ते चालताज जीवी मनीनु गाम आवे छे जीवीना आगराथी मनोर अने काले चीवा बिजा मित्रों ने अलगा करी कानजी तेना मित्र हीरा साथे जीवीना घरे जायेचे उगडिया गामनों कांजी जीवीना घरे चा पिवारो काईचे जीवीना बापु साथे वातो थाईचे फरिवखत मडवानी वात थाईचे कुवे पाणी भरवाना बहाने मनी अनी जीवी बेडु लाईने निकड़ेचे उगडिये जवा निकणता कांजी ने छेली पड़ सुधी जीवी जोई रहे छे अने पोते न भूली जाओ एटलू याद राख जोने एम कहती जीवी ना उन्डा नेश्वास साथे विद्यार्थी मित्रो प्रथम संगात प्रक्रण पूरु धाईज तो विद्यार्थी मित्रो आ मलेला जीव नवल कथाना अन्च प्रथम संगात प्रक्रण ना अभ्यास बाद तमे तमारी प्रगती चाकाशी शक्षो चिमा नीजेना प्रश्णो ना उत्तरो आपो प्रश्ण 1. प्रथम संगात प्रक्रण कै नवलकथा माथी लेवामा आव्योचे प्रश्ण 2. मलेला जीव नवलकथाना लेखक कोण चे प्रश्ण 3. प्रथम संगात प्रक्रणा ना आधारे कान जी अने जीवीनु शब्द चित्र आलेखो विशेश अभ्यासमा भाषा भी व्यक्तीमा अलंकार तपासो एक डोलता डुंगर जेवा वादला पूर्व तरफ जै रहिया हता आ कईो अलंकार छे ते ओडखी बताओ बिजु बेउ डुंगरो वच्चे मानवी ओनो जुलतो पूलज जाने बंधाय गयो हतो आ कईो अलंकार छे ओडखी बताओ तो विद्यार्थी मित्रो आब आटलू अवश्य वाँच जो मलेला जीव न मोड नवल कथा के जेना लेकक्षे पन्नालाल पटेल अने मिजा पुस्तक नो पन अभ्यास करवो जुए मिजु पुस्तक्षे तरस्या मलक नो मेग अने जेना लेकक्षे मनिलाल हव पटेल गुजराती साहीत्य परिश्यद नू प्रकाशन गुजराती साहीत्य नो इतियास ग्रन्थ चम्मा पन्नालाल विशेक जे प्रक्रण मुकायू छे तेनो पन विशेश अभ्यास आपे करवो जुईये तो विद्यार्थे मित्रो अहियां आपने एकम आठनो अभ्यास कर्यों हवे फरी पाचा कोई नवा एकम साथे मलिशू आप खुब प्रगती करो एवी शुबकामना आप सवनो खुब-खुब आभार अस्तु स्वाध्या यह पर्या मंता पहाँ